हेलो दोस्तों, welcome to my channel. मैं आपकी दोस्त पायल आपका इस वीडियो में स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसे इंडियन कंपनी के बारे में जो टेलीकॉम सेक्टर में अपनी जगह बनाते हुए नए हाइट्स को टच कर रही है। ये company radio frequency equipment design और मैन्युफैक्चर करती है और 2G से 5G तक के मोबाइल नेटवर्क के लिए सोल्यूशन प्रोवाइड कर रही है। दोस्तों, इस वीडियो में हम कंपनी के फाइनेंशियल से लेकर फ्यूचर प्लान तक सब कुछ डिटेल में डिस्कस करेंगे, तो इसलिए वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। पर उससे पहले ऐसे अमेजिंग वीडियोस के अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को डिटेल में शुरू करते हैं। दोस्तों, स्टॉक का नाम है Frog Cellset लिमिटेड। ये एक लीडिंग इंडियन कंपनी है जो रेडियो फ्रिक्वेंसी इक्विपमेंट डिजाइन और मैन्युफैक्चर करती है। ये कंपनी 2G से लेकर 5G और आगे के मोबाइल नेटवर्क के लिए end to end solution provide करती है। इनके प्रोडक्ट पोर्टफोलियो काफी व्यस्त है, जिसमें RF repeaters, active DAS system और एंटीना जैसे 27 से ज्यादा प्रोडक्ट शामिल है। दोस्तों, अब बात करते हैं इनके फाइनेंशियल परफॉर्मेंस की, तो Q2 में इनका रेवेन्यू 438 मिलियन रहा, जो क्वार्टर ऑन क्वार्टर 21% ग्रोथ दिखाता है और ईयर ऑन ईयर 24% की ग्रोथ रिफ्लेक्ट करता है। वही EBITDA 36 मिलियन रहा, जो 27% क्वार्टर ऑन क्वार्टर ग्रोथ के साथ 8.3% मार्जिन शो करता है। दोस्तों, सबसे जबरदस्त चीज थी उनका प्रॉफिट आफ्टर टैक्स यानी पीएटी, जो 41 मिलियन रहा और क्वार्टर ऑन क्वार्टर 250% का जबरदस्त जंप दिखाता है। अभी दोस्तों बात करते हैं कंपनी के ऑर्डर बुक की, तो कंपनी का ऑर्डर बुक Q2 के एंड में 1100 मिलियन का था, जो स्ट्रॉन्ग क्लाइंट ट्रस्ट को दिखाता है। रिसेंट बड़े ऑर्डर शामिल है। 31 करोड़ का ऑर्डर मुंबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट के लिए मोबाइल कवरेज एनहांस करने के लिए है। वही 16 करोड़ का कॉन्ट्रैक्ट नवी मुंबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट के लिए वन डीएस सिस्टम डिप्लॉय करने के लिए है। मैनेजमेंट को उम्मीद है कि Q3 2025 में सिग्निफिकेंट प्रोजेक्ट बिलिंग के साथ स्ट्रॉन्ग परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा। Frog Cellset ने फ्यूचर ग्रोथ के लिए मैन पावर एक्सपेंसेस बढ़ाए हैं और एम्प्लॉयज को रिटेन करने के लिए स्टॉक रिवॉर्ड इशू किया है। हाँ, शॉर्ट टर्म में मार्जिन पर इम्पैक्ट पड़ा, लेकिन लॉन्ग टर्म ग्रोथ के लिए ये जरूरी। चैलेंजेस के बारे में बात करें तो मार्जिन रॉ मटेरियल कॉस्ट के बढ़ने और प्रोडक्ट मिक्स वेरिएशन की वजह से फ्लक्चुएट हो रहे हैं। मैनेजमेंट ने गाइडेंस दी है कि आने वाले क्वार्टर में EBITDA मार्जिन 12 से 13% तक इंप्रूव होगा। अभी बात करते हैं कंपनी के प्रोडक्ट इनोवेशन की, तो इंडियन मोबाइल कांग्रेस में कंपनी ने कई नए इनोवेशन लॉन्च किए हैं, जिसमें active DAS for 5G, smart mini booster for IoT, VHF repeater for railways शामिल है। ये प्रोडक्ट उनके मार्केट पोजीशनिंग को और स्ट्रेंथ करते हैं। Frog Cellset का लॉन्ग टर्म टारगेट है 500 करोड़ का रेवेन्यू, जो 2028 में अचीव करना है, जिसमें cautious EBITDA margin expectation 10% तक रखा गया है। ये ग्रोथ एक्सपांडिंग टेलीकॉम इंफ्रास्ट्रक्चर और इंडस्ट्री के कैपेक्स से ड्राइव होगी। दोस्तों, जब भी हम ऐसे स्टॉक का एनालिसिस करते हैं, जैसे अभी Frog Cellset लिमिटेड का कर रहे हैं, तो हमें Fundamental Analysis की इंपॉर्टेंस समझनी चाहिए। अगर आप भी balance sheet, profit and loss statement और रेशियो समझकर स्टॉक का डीप एनालिसिस करना चाहते हैं तो आप हमारा Fundamental Analysis को जरूर ज्वाइन करो। ये कोर्स आपको स्टेप बाय स्टेप गाइड करेगा। बिगनर से लेकर एडवांस लेवल तक सिर्फ फाइव हंड्रेड में आपको एक कोर्स मिलने जा रहा है। इस कोर्स में आप सीखेंगे कि कैसे स्टॉक की रियल वैल्यू पता करने और उसमें इन्वेस्ट कैसे करें। ये सब आपको डिटेल में हमारे कोर्स में सीखने को मिलेगा और आप खुद से ऐसे स्टॉक का एनालिसिस करना सीखोगे और मल्टीबैगर स्टॉक फाइंड आउट करना सीखोगे। तो जल्दी से डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर जाकर आप हमारा Fundamental Analysis कोर्स सिर्फ फाइव हंड्रेड फिफ्टी रुपीज में ज्वाइन कर सकते हो और अपने इन्वेस्टमेंट को नेक्स्ट लेवल तक ले जा सकते हो। तो दोस्तों चलिए अभी बात करते हैं मैनेजमेंट रिव्यू की। तो मैनेजमेंट का कहना है कि कंपनी का ग्रोथ ट्रेजेक्टरी काफी स्ट्रॉन्ग है। Frog Cellset अपनी स्ट्रेटेजिक पोजिशनिंग और मार्केट अपॉर्चुनिटी का फायदा उठाने के लिए फुल्ली प्रिपेयर्ड है। ये कंपनी सिर्फ इनोवेशन पर ही नहीं बल्कि कस्टमर बेस डाइवर्सिफाई करने और क्वालिटी मेंटेन करने पर भी फोकस कर रही है, चाहे रॉ मटेरियल कॉस्ट और मार्जिन फ्लक्चुएशन जैसे चैलेंजेस हो। तो दोस्तों Frog Cellset का ये अप्रोच दिखाता है कि ये सिर्फ शॉर्ट टर्म परफॉर्मेंस पर भी नहीं बल्कि लॉन्ग टर्म सक्सेस पर भी फोकस कर रही है। दोस्तों ये था एक टेलीकॉम कंपनी के बारे में डिटेल में एनालिसिस जो अपने इनोवेशन और स्ट्रॉन्ग ग्रोथ के साथ इंडस्ट्री में अपना नाम बना रही है। टेलीकॉम इंफ्रास्ट्रक्चर के एक्सपेंशन और नए प्रोजेक्ट के साथ ही कंपनी एक प्रॉमिसिंग ऑप्शन बन सकती है। आपको इस एनालिसिस के बारे में क्या लगता है? क्या ये कंपनी आपके रडार पर है? अपने विचार कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर करें। वीडियो का फीडबैक भी कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर करें।